तो आज हम लोग tags के ऊपर बात करने वाले हैं कि what is tags. मतलब सबको पता है कि tags होते क्या हैं, बट ये नहीं पता क्या Ranked Tags होते हैं। एक न्यू चैनल पे लगाने से एकदम से ग्रो आउट हो जाता है। जैसे ही आप रैंक टैग पुट आउट करेंगे अपनी वीडियो में तो एकदम से आपका जो चैनल, आपकी वीडियो रैंक होकर फर्स्ट नंबर पर चली जाएगी। तो आज हम लोग डिटेल बात करेंगे इस वीडियो में about tags, about rank tags की। क्या ये Ranked Tags आपकी वीडियो को सच में रैंक करके फर्स्ट नंबर पर ले जाते हैं या नहीं। तो जैसा कि हर जगह पे आपको यही बताया जाता है कि Ranked Tags लगाएं तो आपकी वीडियो रैंक हो जाएगी, Ranked Tags लगाएं अपनी वीडियो को एकदम से अपने चैनल को रैंक करें, rank tag, rank tag and rank tags. But आपको ये कोई नहीं बताता कि वो रैंक टैग भी किसी वीडियो, किसी चैनल पर रैंक हुआ हुआ है। अब बात समझने की यहाँ पर ये है कि ये बात किसी ने आपको पहले शायद ना बताई हो। अब ये जो रैंक टैग उठाते हैं हम लोग, ज़ाहिर सी बात है सर्च बेस पे जाता है और सबसे पहले किसी ने ये रैंक टैग यूज़ किया होगा अपनी वीडियो में और बहुत से अदर यूट्यूबर्स ने भी किया होगा। मतलब हम जो एक टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं वो हम फर्स्ट नहीं होते, उससे पहले भी बहुत सारे यूट्यूबर्स वीडियो बना चुके होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप लोगों को देखना चाहिए कि आपकी जो वीडियो, आपका जो कीवर्ड है ये कितनी सर्च बेस पे आ रहा है, मतलब इससे पहले कितनी वीडियोस बनी हुई हैं और आपका जो कंपटीशन है आ किसके साथ रहा है। अब मेरा कंपटीशन जो है वो बहुत ज़्यादा है compare to other YouTube channels, because मेरा जो चैनल के कीवर्ड्स हैं ये ऐसे कीवर्ड्स हैं जो कि हर तीसरे चौथे बंदे ने वीडियो इन पे बनाई हुई है, तो मेरा रैंक करना थोड़ा मुश्किल होगा। अब बात करते हैं एक न्यू चैनल की जो कि आपने एक कीवर्ड लगाया बट वो कीवर्ड यूज़ किया गया, बट वो कीवर्ड जो यूज़ किया गया है वो कम लोगों ने अभी सर्च आउट किया है। मतलब कहने का ये है कि अब आपने कीवर्ड यूज़ किया है, अब उस पर जो आप सर्च वॉल्यूम देते हैं, मतलब सर्च वॉल्यूम देखते हैं, सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है लेकिन वीडियो कम है, तो उस बेस पे आपका जो आपकी जो वीडियो है वो फर्स्ट नंबर पे जा सकती है। अगर आपने आपका एक कीवर्ड आपने लगाया है how to create a YouTube channel, तो इस पे हज़ारों क्या लाखों वीडियोस बने हुई हैं। आपका जो आपकी जो वीडियो होगी अगर आपने उसकी SEO सही नहीं की तो आपकी वीडियो आ, पहले मतलब दस पहले दस वीडियोस पे आना तो बहुत मुश्किल है, उसके नीचे नीचे ही आनी है जब आप न्यू चैनल स्टार्ट करेंगे। ये ना समझे कि आप जितनी मर्ज़ी है अच्छी स्ट्रॉन्ग SEO भी कर लें, आपकी जो वीडियो होती है वो फर्स्ट नंबर पे इतनी आसानी से नहीं जाती। आपको लाइक चाहिए होते हैं, आपको अब लाइक्स का मतलब ये नहीं है कि आप लाइक बढ़ाना स्टार्ट कर दें, मतलब आपकी वीडियो जो है वो ग्रो आउट होनी चाहिए, आपका चैनल ग्रो आउट होना चाहिए। आपकी मतलब ये यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है ना, बड़ा अजीब किस्म का एल्गोरिथम है, इसको आपको समझना पड़ेगा। समझेंगे उसके बाद जाके आपको पता चलेगा कि ये वीडियो जो हमारी है किस तरह से फर्स्ट नंबर पे रैंक करती है। और, और ये जो Rank Tags का हमें बताया जाता है कि आप Rank Tags लगाएं, रात में ही आपकी वीडियो आसमान पे पहुंच जाएगी, आप Rank Tags लगाएं आपका चैनल मार्स पे पहुंच जाएगा। तो ये माइंडसेट आप ज़रा निकाल दें कि एक न्यू चैनल आते ही अगर रैंक टैग लगाता है और वो भी उस वीडियोस की Rank Tags यूज़ करता है कि वो वीडियो ऑलरेडी मिलियंस क्रॉस कर चुके हैं, तो जाहिर सी बात है आपकी वीडियो नहीं आएगी फर्स्ट नंबर पे और ना ही टॉप टेन, टॉप ट्वेंटी, टॉप थर्टी या टॉप फिफ्टी में भी नहीं आएगी आपकी वीडियो, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सी कंपटीशंस उस कीवर्ड पे, उस tags पे चल रहे हैं। अब ज़रा एक छोटी सी मिसाल आपको मैं देता हूँ, एग्जांपल के तौर पे आपको मैं बताता चलूँ कि एक वीडियो है, वो वीडियो सिक्स मंथ्स पहले अपलोड की गई थी और उस वीडियो पे 1.5 या 2 मिलियन व्यूज़ आ चुके हैं और जो उस वीडियो का कीवर्ड है, रैंक कीवर्ड्स है, वो आप उठा के अपने चैनल पे भी यूज़ करते हैं। बट अब यहाँ पर ज़रा समझने की बात यह कि आप उसके कीवर्ड का, मतलब उसकी वीडियो का कीवर्ड या रैंक टैग जो है उठाते हैं, अपनी वीडियो में चूज़ करते हैं। अब कोई बंदा, मतलब एक एक व्यूअर है, वो सर्च करता है how to create YouTube channel, तो आपने वो जो कीवर्ड है वो उस बंदे का उठाया हुआ है। अब उस बंदे का नाम भी उठाया क्योंकि उसकी वीडियो जो है वो ऑलरेडी रैंक है, तो वो जैसे ही पुट आउट करेगा वो कीवर्ड, तो उस बंदे की जो कि छः महीने पहले वीडियो अपलोड कर चुके हैं, उस टू मिलियन व्यूज़ भी हैं उसके और लाइक्स भी काफ़ी अच्छे हैं और कमेंट्स भी अच्छे हैं, तो उसकी वीडियो सबसे टॉप पे जाएगी। आपकी वीडियो इतनी आसानी से टॉप पर या फिर टॉप टेन, टॉप ट्वेंटी या टॉप फिफ्टी में नहीं आएगी। तो इस इस माइंड सेट को अपने दिमाग में रखें, अपने माइंड में रखें कि एकदम से आपकी वीडियो रैंक नहीं होती, आपको इसके लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, या फिर दूसरा चांस ये है कि आपकी लक लग जाए और आपका एकदम से जो वीडियो है उठाने हो जाए और आपकी वीडियो फर्स्ट नंबर पर आ जाए। तो आज की वीडियो बनाने का मतलब ये था, मकसद ये था कि आपको हर कोई ये बताता है कि रैंक कीवर्ड चूज़ करें, आप लॉन्ग टेल कीवर्ड चूज़ करें, आप शॉर्ट के शॉर्ट टेल जो कीवर्ड होते हैं वो चूज़ ना करें, इससे ये हो जाएगा, इससे वो हो जाएगा। तो कहीं मतलब किसी हद तक वो भी बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा कि वो मतलब ये गलत बोल रहे हैं। एकदम से आप रैंक कीवर्ड बेशक चूज़ करें, आप लॉन्ग टेल कीवर्ड बेशक चूज़ करें, बट वो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स भी कहीं ना कहीं यूज़ किए गए हैं और कोई ना कोई यूज़ कर रहा है और किसी ना किसी की वीडियो में ऑलरेडी लगे हुए हैं। तो ये आपको माइंडसेट बनाना पड़ेगा कि एकदम से आप रैंक कीवर्ड्स उठाएंगे, चाहे पेड सॉफ्टवेयर उठा लें या जो से मर्जी आप यूज़ करें, फ्री यूज़ करें या पेड चूज़ करें, आपकी वीडियो एकदम से रैंक नहीं होगी, ख़ास कर जब आप एक न्यू चैनल बनाएंगे। और ये बात मैं अपने एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट से बता रहा हूँ, अपने से नहीं बता रहा कि भाई बैठा हुआ वीडियो बनाई और बोल दिया। तो यूट्यूब पे मैं ऑलरेडी दो साल से काम कर रहा हूँ, या दो साल से ज़्यादा का टाइम हो गया है, और डिफरेंट चैनल्स पे मैंने काम किया और इस चीज़ को मैं एनालाइज करता रहा और काफ़ी टाइम से एनालाइज करता रहा कि कौन से चैनल्स आपके जो कीवर्ड्स हैं वो एकदम से रैंक करते हैं और कौन से जो कीवर्ड्स हैं वो रैंक नहीं करते। और इस पे काफ़ी ज़्यादा मेरी रिसर्च रही है और ये जो बात मैं कह रहा हूँ अपनी रिसर्च के बेस पे कह रहा हूँ। और ये जो बात है आपको हर कोई बताएगा भी नहीं, वो जस्ट आपको यही बताएंगे रैंक कीवर्ड्स लगाओ, रैंक कीवर्ड लगा के रातों रात आप आसमान पे पहुँच जाओ, आपकी वीडियो आसमान पे पहुँच जाएगी। यार छोड़ो इस कॉन्सेप्ट को, ये मत छोड़ो, बात ही नहीं करनी इस कॉन्सेप्ट पे। आपको ये समझना चाहिए कि रैंक कीवर्ड्स आप जहाँ से मर्ज़ी उठाएं वो किसी ना किसी वीडियोस में कहीं ना कहीं यूज़ किया गया, ऑलरेडी रैंक हुआ हुआ है, तब जाके वो वीडियो, वो रैंक टैग आपको रैंक मिल रहा है। और आगे जाके मैं कुछ आपको एग्जांपल्स भी बताऊंगा कि लाइव बताऊंगा कि भाई देखें अब ये जो रैंक कीवर्ड है ये हम उठा के अपने चैनल पे लगाते हैं तो आ, हमारा जो चैनल है, ये वीडियो है, ये रैंक नहीं करती। और काफ़ी कीवर्ड्स ऐसे मैंने यूज़ किए हुए भी हैं, अपने चैनल पे ही किए हुए हैं, बट कोई फ़ायदा नहीं हुआ। क्यों फ़ायदा नहीं हुआ, मैंने इसकी ऊपर रिसर्च की और कुछ प्रीवियस एक्सपीरियंस भी मुझे था, वो एक्सपेरिमेंट्स करता रहूँ, उसकी बेस मुझे यही पता चला कि एक न्यू चैनल जब आप बनाते हैं, उसको ग्रो आउट करते हैं, वो कीवर्ड वो कहीं और भी ज़ाहिर सी बात है रैंक किया गया। और आ, मेरा जो वीडियो है, वीडियोस के टॉपिक्स जो हैं वो ऑलरेडी हज़ारों लोग बना रहे होते हैं पहले से वीडियो, तो मुझे रैंक करना थोड़ा मुश्किल होता है। वो एक अलग बात है कि आप न्यूज़ के चैनल बनाते हैं तो न्यूज़ के चैनल कीवर्ड्स कुछ ऐसे हैं कि वो एकदम से रैंक कर जाते हैं, बट हर कीवर्ड रैंक नहीं करता, तो ये माइंड में रखना है। आगे इस पर मैं डिटेल बात करूंगा, तो अभी काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबी हो चुकी है, आगे मैं डिटेल स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताता रहूँगा कि कैसे हम लोग Ranked Tags, मतलब Ranked Tags तो नहीं बोलूँगा कि हम लोग अपने कीवर्ड्स कहाँ से उठाएंगे। इस पर मैं पूरी एक सीरीज़ बना चुका हूँ, अपने यूट्यूब की सीरीज़ भी चला रहा हूँ, आप जाएँ और प्रीवियस मेरी वीडियोस को ज़रूर देखें और आपको समझ आ जाएगी आपने कीवर्ड्स फ्री में कहाँ से उठाने हैं और Ranked Tags उठाने हैं। बट फ़ायदा कोई नहीं होगा जब तक आपका YouTube Channel खुद रैंक नहीं होगा। और रैंक कैसे होगा भाई, या तो आपकी लक चलेगी या फिर आपने मेहनत करनी होगी, उस पर टाइम देना होगा, उस उसका जो कंटेंट होगा आपने ऐसा बनाना होगा, दमदार बनाना होगा कि एक व्यूअर जो आपकी तरफ आए वो फिर बार बार आके आपके चैनल को देखे और सब्सक्राइब भी करे। तो होप कि आपको ये वीडियो समझ आई होगी, अगर समझ ना आई तो कोई मसला नहीं है, फिर से देख लें। तो आगे जाके इस ऊपर मैं काफ़ी ज़्यादा बात करने वाला हूँ, काफ़ी डिटेल डीप बात करने वाला हूँ कि किस तरह से आ, हमें उल्लू बनाया जा रहा है, और उल्लू तो खैर नहीं कहेंगे, किस तरह से हमें बताया जा रहा है कि आप रैंक कीवर्ड चूज़ करें, और जब हम चूज़ करते हैं तो हमारी वीडियो रैंक नहीं करती और फिर हम दिल बर्दाश्ता होके चैनल ही छोड़ देते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो खुश रहिए, आबाद रहिए, मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिए। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।